नमस्कार, NEWS@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं amrit upadhyay. आइए जल्दी से देखें आज की हेडलाइंस। सरकार के एसओपी पर सुप्रीम कोर्ट ने उठाए सवाल। जुडिशियल कंडक्ट के लिए लाया गया है एसओपी, न्यायिक समीक्षा को सीमित करने का आरोप। आरएसवी के लिए वैक्सीन को मंजूरी, मैटरनल इम्यूनाइजेशन करेगी वैक्सीन, नवजात शिशुओं की होगी सुरक्षा। और पक्का बिल लेने पर बनेंगे करोड़पति, सरकार लाई मेरा बिल मेरा अधिकार योजना, ग्राहकों में बिल मांगने की आदत को मिलेगा बढ़ावा। चलिए खबरों की शुरुआत करें। बीते दिनों केंद्र सरकार ने एक ड्राफ्ट एसओपी पेश किया था। इसमें सरकार से संबंधित मामलों में न्यायिक आचरण कैसा हो, इस पर बात की गई है। इस पर सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का कहना है कि एसओपी के कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिन्हें देखकर लगता है कि सरकार कोर्ट को जुडिशियल रिव्यू यानी न्यायिक समीक्षा को कैसे कंडक्ट करें ये सिखाना चाहती है। इस पर सरकार ने सफाई पेश की है कि एसओपी से सरकार सिर्फ ये सुनिश्चित करना चाहती है कि छोटे-मोटे कारणों के लिए सरकार के अधिकारियों को कैसे समन किया जाए। जुडिशियल रिव्यू को सीमित या डिक्टेट करने जैसी सरकार की योजना नहीं है। गौरतलब है कि जुडिशियल रिव्यू न्यायपालिका की ऐसी शक्ति है जिसके जरिए कार्यपालिका द्वारा पारित किए गए कानूनों की संवैधानिकता की जांच की जाती है। इसमें केंद्र और राज्य दोनों स्तर की सरकारें शामिल होती हैं। यदि कानून संविधान का उल्लंघन करते हैं तो न्यायपालिका इन्हें असंवैधानिक घोषित कर सकती है। संविधान में न्यायिक समीक्षा शब्द का प्रयोग नहीं है। हालांकि संविधान के कई अनुच्छेदों के जरिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स को यह शक्ति हासिल है। सुप्रीम कोर्ट ने न्यायिक समीक्षा को भारतीय संविधान के मूलभूत ढांचे का हिस्सा माना है। इसे संविधान संशोधन के जरिए भी सीमित नहीं किया जा सकता। USA food and drug administration ने नवजात शिशुओं को आरएसवी यानी रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरस के से सुरक्षित करने के लिए पहली वैक्सीन को मंजूरी दी है। ये वैक्सीन प्रेग्नेंट वुमेन को दी जाएगी। इससे नवजात शिशुओं को जीवन के पहले छह महीनों में आरएसवी से होने वाली बीमारियों से सुरक्षित किया जा सकेगा। वैक्सीन का निर्माण फाइजर कंपनी के द्वारा किया गया है। आरएसवी बच्चों और नवजात शिशुओं में बीमारियों का मुख्य कारण है। इसकी वजह से हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत होती है। आरएसवी से सुरक्षा के लिए वैक्सीन मौजूद हैं। हालांकि ये वैक्सीन जन्म के बाद दी जाती हैं। हालिया मंजूर वैक्सीन पहली और इकलौती वैक्सीन है जो मैटरनल इम्यूनाइजेशन यानी मातृत्व प्रतिरक्षा मुहैया कराती है। आपको बता दें कि आरएसवी एक कॉमन रेस्पिरेटरी वायरस है जो हल्के सर्दी खांसी के लक्षण उत्पन्न करता है। इसमें लोग एक या दो हफ्तों में रिकवर हो जाते हैं। हालांकि नवजात शिशु और बुजुर्गों के मामले में ये वायरस गंभीर हो सकता है और हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत पड़ सकती है।
चलिए आगे बढ़े, उससे पहले जरूरी सूचना। StudyIQ IAS हिंदी की टीम ने पी टू आई यानी प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच शुरू किया है। नए बैच की शुरुआत 23 अगस्त 2023 से शाम 6 बजे हो रही है। बैच हिंदी के अलावा इंग्लिश और इंग्लिश तीनों ही भाषाओं में एक ही समय पर शुरू किया जा रहा है। कोर्स की सबसे बड़ी खासियत है प्रीलिम्स क्लियर करने वाले स्टूडेंट्स के लिए StudyIQ की तरफ से निःशुल्क आवासीय सुविधा उपलब्ध कराना। इस दौरान आपके मेंस की पूरी तैयारी कराई जाएगी। साथ ही कोर्स में इंटरव्यू में डैफ का वन टू वन एनालिसिस भी किया जाएगा। कोर्स में डिस्काउंट हासिल करने के लिए आपको अमृत लाइव कोड यूज करना है। इससे ये कोर्स आपको केवल उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलेगा। कोर्स के संबंध में ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। भारत सरकार मेरा बिल मेरा अधिकार इनवॉइस इंसेंटिव स्कीम लॉन्च करने जा रही है। योजना के तहत दस हजार से एक करोड़ रुपए तक का कैश प्राइज दिया जाएगा। योजना छह राज्यों और संघ शासित प्रदेशों में एक सितंबर से शुरू की जाएगी। योजना का मकसद ग्राहकों को हर खरीद पर बिल मांगने के लिए मोटिवेट करना है। जब भी किसी वस्तु या सेवा की खरीद हो, ग्राहकों द्वारा पक्का बिल मांगा जाए। इसमें जीएसटी रजिस्टर्ड सप्लायर द्वारा जारी किए गए बिल्स को मान्यता दी जाएगी। न्यूनतम खरीद दो सौ रुपए की होनी चाहिए। योजना के तहत ग्राहकों को कैश प्राइज के लिए लकी ड्रॉ से चुना जाएगा। एक व्यक्ति अधिकतम 25 बिल अपलोड कर सकता है। बिल पर विक्रेता का GST N, invoice number, amount paid और टैक्स मेंशन होना चाहिए। आपको बता दें कि वन नेशन वन टैक्स की अवधारणा पर 1 जुलाई 2017 से देश भर में जीएसटी लागू किया गया था। इसका पूरा नाम गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी वस्तु और सेवा कर है। जीएसटी एक इंटीग्रेटेड इनडायरेक्ट टैक्स यानी एकीकृत अप्रत्यक्ष कर है। पहले केंद्र और राज्य सरकारें VAT, excise duty, service tax जैसे अलग-अलग टैक्स लगाती थीं। जीएसटी एक डेस्टिनेशन टैक्स या फिर गंतव्य आधारित कर है, यानी वस्तु या सेवा जहां बिकेगी वहीं पर टैक्स लगेगा। वस्तु का उत्पादन कहां हो रहा है इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। जर्मन एम्बेसी ने भारत की डिजिटल अवसंरचना की तारीफ ट्विटर यानी एक्स पर की है। दरअसल जर्मनी के digital and transport minister UPI के सरल प्रयोग से प्रभावित हुए हैं। यूपीआई यानी यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस एक ऐसी प्रणाली है जो कई बैंक खातों को एक ही मोबाइल एप्लीकेशन में अटैच करने की सुविधा देती है। इससे सीमलेस फंड राउटिंग और मर्चेंट भुगतान सरीखे एप्लीकेशन को करने में आसानी होती है। यह पीयर टू पीयर लेन देन को भी पूरा करता है, जिसे आवश्यकता और सुविधा के अनुसार शेड्यूल्ड और भुगतान किया जा सकता है। इसके जरिए 24 घंटे इंस्टेंट पेमेंट की जा सकती है। श्रीलंका, फ्रांस, यूएई और सिंगापुर ने भारत के साथ यूपीआई को लेकर समझौते किए हैं। यूपीआई को एनपीसीआई के द्वारा तैयार किया गया है। एनपीसीआई यानी National Payments Corporation of India Bharat में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन के लिए एक अम्ब्रेला संगठन है। इसका गठन भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के प्रावधानों के तहत किया गया है। यह भारत में एक मजबूत भुगतान और निपटान अधोसंरचना बनाने के लिए आरबीआई और भारतीय बैंक संघ की एक पहल है। यह कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 8 के प्रावधानों के तहत एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है।
आइए अब जल्दी से देखें आज के रैपिड न्यूज में क्या है खास। हमने 16 अगस्त के NEWS@9 में इक्वाडोर के यासुनी नेशनल पार्क से संबंधित एक खबर कवर की थी। यासुनी नेशनल पार्क को लेकर हुए रेफरेंडम में 90% वोट्स की काउंटिंग हो गई है। इक्वाडोर के हर 10 में से 6 लोगों ने ऑयल ड्रिलिंग को नकारा है। यासुनी नेशनल पार्क को दुनिया के सबसे ज्यादा जैव विविधता वाले क्षेत्रों में स्थित माना जाता है। यहाँ पर अमेजन नदी एंडीज पर्वतमाला से मिलती है। इस नेशनल पार्क में इक्वाडोर के सबसे बड़े ऑयल रिजर्व स्थित हैं। मध्य प्रदेश में 22 अगस्त से सीखो कमाओ योजना की शुरुआत हो रही है। इसमें बेरोजगार युवाओं को कौशल सिखाए जाने की योजना है। कौशल के साथ युवाओं को 8 से दस हजार रुपए का अलाउंस भी दिए जाने की योजना है। Union minister for road transport and highways Nitin Gadkari ने भारत एनसीएपी यानी न्यू कार असेसमेंट प्रोग्राम को लॉन्च किया है। इसका मकसद साढ़े तीन टन तक वजन वाले व्हीकल्स में सेफ्टी स्टैंडर्ड बढ़ाकर सड़क सुरक्षा में इजाफा करना है। स्टॉकहोम वर्ल्ड वाटर वीक 2023 का आयोजन 20 से 24 अगस्त के बीच किया जा रहा है। सालाना होने वाले इस इवेंट का आयोजन स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट यानी सीवी के द्वारा किया जाता है। इस साल की theme seeds of change innovative solutions for a water wise world रखी गई है। इसका आयोजन साल उन्नीस सौ इक्यानवे से किया जा रहा है। ये वैश्विक स्तर पर जल संबंधित मुद्दों के लिए लीडिंग कॉन्फ्रेंस है। आइए अब जल्दी से देखें बुलेटिन पर आधारित क्या प्रश्न बनते हैं। पहला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अप्रत्यक्ष कर है? वस्तु एवं सेवा कर, आय कर, निगम कर या फिर पूंजीगत लाभ कर। अगला सवाल है, भारत में न्यायिक समीक्षा का अर्थ है विधियों और कार्यपालिका के आदेशों की संवैधानिकता के विषय में प्राख्यापन करने की न्यायपालिका का अधिकार, विधानमंडलों द्वारा निर्मित विधियों के प्रज्ञान को प्रश्नगत करने का न्यायपालिका का अधिकार, न्यायपालिका द्वारा सभी विधायी अधिनियमों के राष्ट्रपति द्वारा सहमति प्रदान किए जाने से पूर्व पुनरीक्षण का अधिकार, या फिर न्यायपालिका द्वारा समान या फिर भिन्न वादों में पूर्व में दिए गए स्वयं के निर्णयों के पुनरीक्षण का अधिकार। देखें पिछले बुलेटिन में मैंने आपसे क्या सवाल पूछे थे और इनके सही जवाब क्या हैं। फीफा विमेन वर्ल्ड कप 2023 का विजेता निम्नलिखित में से कौन सा देश बना है? स्पेन, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया या फिर यूएसए। सही जवाब है विकल्प ए यानी स्पेन। अगला सवाल मैंने पूछा था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हल्दी को प्रयोग के लिए जड़ से प्राप्त किया जाता है। हल्दी में करक्यूमिन पाया जाता है। इससे विटामिन ए की कमी से होने वाले रोगों का इलाज संभव है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है विकल्प ए यानी केवल एक कथन सही है। हल्दी को प्रयोग के लिए तने से प्राप्त किया जाता है। विटामिन ए की कमी से होने वाले रोगों के इलाज के संबंध में कोई दावा अभी तक नहीं किया गया है।
तो आज इस बुलेटिन में इतना ही। कल रात 9 बजे आपसे फिर से मुलाकात होगी। अगर आप इस बुलेटिन की पीडीएफ हासिल करना चाहते हैं तो amrit upadhyay 007 Telegram channel पर जाइए, रोजाना इसकी पीडीएफ वहां मिलती है। साथ ही आज पूछे गए सवालों के जवाब आप कमेंट बॉक्स में देना बिल्कुल मत भूलिएगा। कल रात 9 बजे इसी समय पर आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। नमस्कार।